नमस्कार दोस्तों, पॉलिटिकल साइंस 100% चैनल में मैं आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, हम स्वतंत्र भारत में राजनीति पुस्तक के अध्याय सात जन आंदोलनों का उदय पढ़ रहे थे और इस अध्याय से संबंधित एक भाग में बना चुकी हूँ। उस भाग में मैंने आपको जन आंदोलनों का अर्थ बताया था, जन आंदोलन के दो प्रकार बताए थे तथा इस अध्याय में दिए गए आंदोलनों में से हमने चिपको आंदोलन, दलित पैंथर्स तथा ताड़ी विरोधी आंदोलन जो है वो पहले भाग में पढ़े थे। तो अब जो बचे हुए आंदोलन है वो इस भाग में मैं आपके कंप्लीट करा देती हूँ। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे भारतीय किसान यूनियन के बारे में। तो भारतीय किसान यूनियन को बी के यू भी कहा जाता है। दोस्तों, ये जो भारतीय किसान यूनियन है, वैसे तो नाम से ही स्पष्ट है कि ये किसानों का एक संघ है। यह संगठन जो है वो उत्तर प्रदेश और हरियाणा किसानों का बहुत ही महत्वपूर्ण संगठन है, जिसने जनवरी 1988 में उत्तर प्रदेश के शहर मेरठ में सरकार द्वारा बिजली की दर में की गई बढ़ोतरी का विरोध किया था। 1988 में उत्तर प्रदेश के मेरठ शहर में आयुक्त कार्यालय की घेराबंदी की गई थी और इस घेराबंदी में करीब बीस हज़ार किसानों ने भाग लिया था और ये तीन सप्ताह तक इन्होंने अनुशासित धरना दिया था। अब ये धरना जो था वो क्यों दिया था? क्योंकि वो सरकार द्वारा बिजली की दरों में जो बढ़ोतरी की गई थी उसके निर्णय का विरोध कर रहे थे कि बिजली की दरों को कम किया जाए। और इस आंदोलन का जो नेतृत्व है वो कर रहे थे महेंद्र सिंह टिकैत। तो कई बार दोस्तों एक नंबर का प्रश्न आ जाता है कि भारतीय किसान यूनियन का जो नेतृत्व है इस आंदोलन का वो कौन कर रहे थे, तो महेंद्र सिंह टिकैत, इसको याद कर लीजिएगा। और इससे पहले भी जो मैंने आपको आंदोलन बताए थे और उन आंदोलनों में भी जो नेतृत्व कर रहे थे, कई बार मैचिंग में क्वेश्चन आ जाता है, एक साइड दे देते हैं कि जो भी आंदोलन का नेतृत्व कर रहे थे उनके नाम और एक साइड दे देते हैं कि विभिन्न तरह के आंदोलनों के नाम, तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये जो आंदोलन था इनकी कार्यशैली या गतिविधियां पूछ ली जाती है कि भारतीय किसान यूनियन ने अपनी बातें मनवाने के लिए जो है वो किस तरह की गतिविधियां या कार्यशैली का प्रयोग किया। तो इन लोगों ने क्या किया था, किसान, किसानों के संगठन ने जिला मुख्यालयों व दिल्ली में विशाल रैलियों का आयोजन किया था, यानी कि अपनी संख्या के बल पर इन्होंने सरकार पर दबाव बनाने की कोशिश की थी। इन्होंने धरने दिए थे, प्रदर्शन किए थे तथा जेल भरो अभियान भी इनके द्वारा चलाया गया था। अब ये जो कार्य कर रहे थे, यानी कि ये जो सरकार पर दबाव डाल रहे थे, ये शुरुआत तो हुई थी बिजली की दर में बढ़ोतरी का विरोध करना, लेकिन इस संगठन ने अपनी बहुत सी मांगे जो थी वो सरकार के समक्ष रखी थी। तो प्रश्न अगर फुल मार्क्स का आ जाता है तो उसमें पूछा जाता है कि भारतीय किसान यूनियन का गठन कब हुआ था, इसकी मुख्य कार्यशैली गतिविधियां क्या थी और इनकी प्रमुख मांगे क्या थी। तो अब हम देख लेते हैं कि इस संगठन की प्रमुख मांगे क्या थी। तो सबसे पहली मांग जो इस संगठन की थी वो थी बिजली की दर में की गई बढ़ोतरी का विरोध कराएगी। दूसरा था गन्ने व गेहूं के सरकारी मूल्यों में बढ़ोतरी की मांग।
दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि 1960 के दशक में सरकार ने हरित क्रांति की नीति अपनाई थी और हरित क्रांति की नीति से क्या हुआ था? हरियाणा, पंजाब और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के जो धनी किसान थे, उनको फ़ायदा हुआ था। और इसके बाद से ये जो इलाके थे, इसमें गन्ना और गेहूँ जो थे, वो प्रमुख नकदी फ़सल बने थे। परंतु क्या हुआ था कि भारतीय अर्थव्यवस्था का उदारीकरण हुआ और उदारीकरण के क्रम में जो नकदी फ़सल का बाज़ार था, वो उसको संकट का सामना भी करना पड़ रहा था। अब क्या था कि नकदी फ़सल जो है, वो अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में बिकने लगी और इससे क्या हुआ कि कई बार क्या था, होता है कि अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में जब फ़सलों का दाम जो है वो गिर जाता है तो इसका नुकसान जो है वो किसानों को उठाना पड़ता है। तो किसानों ने सरकार से ये अपील की कि गन्ने व गेहूँ के सरकारी मूल्यों में बढ़ोतरी की जाए। क्यों? क्योंकि अगर सरकारी मूल्य जो है वो उसमें बढ़ोतरी हो जाएगी तो किसानों को अपना जो माल है, सामान है, वो अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में अगर उनकी कीमत गिरती है तो वो सरकार को बेच देंगे और उनको इससे नुकसान नहीं होगा। तो किसानों का ये कहना था कि जो गेहूँ व गन्ने हैं उनके सरकारी मूल्यों में बढ़ोतरी की, जिससे कि उन्हें संकट का सामना ना करना पड़े और अगर इस तरह से उनकी फ़सलों का अंतर्राष्ट्रीय रेट जो है, दाम जो है वो कम होगा तो वह सरकार को उचित मूल्यों पर अपना सामान जो है, अपना माल जो है वो बेच लेंगे। तीसरा उनकी मांग थी कि कृषि व्यापार के अंतर्राज्यीय व्यापार पर लगे प्रतिबंध हटाने की उनकी मांग थी। क्या था कि कृषि व्यापार पे एक राज्य से दूसरे राज्यों में, में जो है वो व्यापार करने पर कुछ पाबंदी लगाई हुई थी, तो उस पाबंदी को हटाने की भी मांग जो है वो किसानों की थी। चौथा था तर्क संगत दरों पर बिजली की आपूर्ति की गारंटी, यानी कि ये बिजली की जो दरों में बढ़ोतरी की गई थी इसके तो खिलाफ थे, साथ साथ तर्क संगत दरों पर इनको बिजली दी जाए और बिजली की आपूर्ति की निश्चित गारंटी, यानी कि इनको चौबीसों घंटे बिजली की आपूर्ति हो जिससे कि ये अपने खेतों में सिंचाई कर सकें और उसकी उचित देखरेख कर सके। अगली इनकी मांग थी कि किसानों के जो बकाया कर्ज थे उनको माफ़ किया जाए और किसानों के लिए पेंशन का प्रावधान किया जाए, ये भी इनकी प्रमुख मांग थी। तो दोस्तों, आपको भारतीय किसान यूनियन की प्रमुख मांगे जो हैं वो समझ में आ गई होंगी। तो अब हम चलते हैं कि इस आंदोलन की विशेषताएँ क्या थी। तो अपनी बातों को मनवाने के लिए भारतीय किसान यूनियन ने सरकार पर दबाव डालने की नीति अपनाई थी और इसमें इसने, मैंने अभी पहले भी बताया था आपको, रैली, प्रदर्शन, धरना, जेल भरो आदि उपायों का सहारा लिया था। और इस आंदोलन में हज़ारों तथा लाखों की तादाद में हरियाणा तथा उत्तर प्रदेश के किसानों ने भाग लिया था। दोस्तों, ये जो यूनियन थी इसमें किसानों की लामबंदी के लिए जातिगत जुड़ाव का इस्तेमाल किया था और एक विशेष जाति के जो समुदाय के लोग थे वो इस आंदोलन में जुड़े हुए थे। ये जाट समुदाय के लोग थे और इन्होंने अपनी संख्या के दम पर राजनीति में एक दबाव समूह की भांति कार्य किया था। क्यों? क्योंकि इनकी संख्या बहुत ज़्यादा थी और इस आंदोलन की सफलता के पीछे इसके सदस्यों की राजनीति मोलभाव की क्षमता थी, क्योंकि ये नकदी फसल उपजाते थे।
दोस्तों, भारतीय किसान यूनियन ने अपने को राजनीतिक दलों से भी अलग रखा था और एक स्वतंत्र रूप से दबाव समूह का कार्य किया था। और इस आंदोलन के कारण किसानों की बहुत सारी मांगें जो हैं सरकार द्वारा स्वीकार कर ली गई थी। इसीलिए 1980 के दशक का किसान आंदोलन जो है वो बहुत ही सफल आंदोलन था। और इस आंदोलन के प्रभाव के चलते ही महाराष्ट्र में एक शेतकारी संगठन तथा कर्नाटक का रैयतकारी संगठन भी जो था वो किसान संगठन के जीवंत उदाहरण है। तो यहाँ से भी कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि जो बीकेयू है, एक नंबर का क्वेश्चन आएगा ज़्यादा से ज़्यादा कि भारतीय किसान यूनियन की तर्ज पर ही जो है वो किसी किन्हीं और अन्य दो संगठनों का जो है वो उदाहरण दीजिए। तो आप याद रखिएगा कि महाराष्ट्र का शेतकारी संगठन तथा कर्नाटक का रैयतकारी संगठन। तो मुझे लगता है कि आपको भारतीय किसान यूनियन जो है उसकी स्थापना के उद्देश्य, उसकी मांगे, उसकी प्रमुख गतिविधियाँ जो है वो अच्छे से समझ में आई होंगी। अब हम आगे चलते हैं। अगला हमारा जो आंदोलन है वो है नेशनल फिश वर्कर फोरम। तो अगला आंदोलन हम पढ़ लेते हैं नेशनल फिश वर्कर्स फोरम। इसको एनएफएफ भी कहा जाता है, शॉर्ट में इसको एनएफएफ कहेंगे। तो दोस्तों, जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है आपको, ये फिश वर्कर्स का फोरम था, यानी कि जो मछली पकड़ने वाले समुदाय थे, ये मछुआरों का ही संगठन था। तो दोस्तों, मछुआरों की संख्या के लिहाज से भारत का विश्व में दूसरा स्थान है और भारत के पास एक बहुत ही लंबी तटरेखा है, गुजरात से लेकर कलकत्ता तक जो है विशाल तटरेखा है। अब क्या हुआ यहाँ पे कि इन क्षेत्रों में जो हज़ारों की तादाद में मछुआरे हैं, उनका परिवार अपनी आजीविका के लिए मछली पकड़ने के व्यवसाय पर निर्भर है। मछलियों को पकड़कर ही ये अपनी आजीविका चलाते हैं। अब ये परिवार जो है वो वर्षों से यहाँ पर मछली पकड़ने का कार्य करते आए हैं और ये जो मछुआरे हैं वो मछली पकड़ने के लिए अपनी परंपरागत बोट यानी कि पुरानी तकनीक जो है वो उसका प्रयोग करते हैं। अब 1970 के दशक में दोस्तों क्या हुआ, भारत सरकार ने यह निर्णय लिया कि मछली पकड़ने के लिए मशीनीकृत बोटों का प्रयोग किया जा सकता है। इस निर्णय के कारण जो मछुआरे थे उनकी आजीविका के सामने संकट खड़ा हो गया। क्यों? क्योंकि वो गरीब थे और उनके पास वित्तीय संसाधनों का अभाव था, पैसे का अभाव था। पैसे के अभाव के कारण वो मशीनी बोटों का प्रयोग नहीं कर सकते थे और अपने उन्हीं परंपरागत तरीकों के द्वारा जो है वो अपनी आजीविका चला रहे थे। तो 1980 के दशक में भारत में जब आर्थिक उदारीकरण की नीतियों को अपनाया गया तो मछुआरों ने अपनी हित की रक्षा के लिए, अपने हितों की रक्षा के संगठित होने का प्रयास किया और इसका परिणाम ये हुआ कि मछुआरों ने राष्ट्रीय मछुआरा मंच नेशनल फिश वर्कर फोरम की स्थापना की। तो दोस्तों, नेशनल फिश वर्कर्स फोरम ने 1997 यानी कि उन्नीस सौ सत्तानवे में केंद्र सरकार के साथ अपनी पहली कानूनी लड़ाई लड़ी और उसमें उसे सफलता मिली। और ये जो एनएफएफ की लड़ाई थी वो सरकार की एक खास नीति के खिलाफ थी। किस नीति के खिलाफ थी? केंद्र सरकार की यह नीति कि इसके अंतर्गत व्यावसायिक जहाज जो हैं वो गहरे समुद्र में मछली मारने की उनको इजाज़त दे दी गई थी। अब इस नीति के कारण क्या हुआ, मल्टीनेशनल कंपनियाँ जो हैं वो भी यहाँ पे मतलब जो है आ सकती हैं, मछलियाँ पकड़ सकती हैं। अब जो व्यावसायिक कंपनियाँ होती हैं तो बड़े-बड़े जहाज़ों का प्रयोग करके जो है इस कार्य को करेंगी। अब जो छोटे मछुआरे हैं, जो केवल अपनी आजीविका के लिए ही मछलियों पर निर्भर करते हैं, इससे इनकी आजीविका पर एक तरह से प्रश्न चिन्ह लग गया। तो 2002 में एनएफएफ द्वारा विदेशी कंपनी को मछली मारने का लाइसेंस जारी करने के विरोध में एक राष्ट्रव्यापी हड़ताल हुई थी। पारिस्थितिकी की रक्षा व मछुआरों के जीवन को बचाने के लिए अनेक कानूनी लड़ाइयाँ भी लड़ी गई। दोस्तों, इस मंच ने उन लोगों के हितों की रक्षा के प्रयास किए जो अपने जीवन यापन के लिए मछली मारने के पेशे से जुड़े थे, ना कि उनके लिए जो इस क्षेत्र में महज लाभ के लिए निवेश करते हैं। यानी कि जिन लोगों के लिए जीवन यापन का प्रश्न था, इस मंच ने उन लोगों के हितों की रक्षा के लिए कार्य किया। और दोस्तों, एनएफ पारिस्थितिकी की रक्षा तथा मछुआरों के जीवन को बचाने के लिए विश्व के अन्य संगठनों से भी हाथ मिलाया। तो नेशनल फिश वर्कर्स के ऊपर अगर टिप्पणी लिखने के लिए आ जाए तो आप ये जो है, ये सारे पॉइंट्स लिख देंगे तो आपको पूरे नंबर मिल जाएँगे। अगला जो हमारा आंदोलन था, वो था नर्मदा बचाओ आंदोलन। दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट आंदोलन ये है ये, और ज़्यादातर इस आंदोलन से संबंधित जो है वो प्रश्न पेपर में ज़रूर पूछे जाते हैं, तो इसको बहुत ही अच्छे से समझिएगा। दोस्तों, आप पढ़ चुके हैं कि 1970 के दशक से ही सामाजिक आंदोलनों में जो था वो पर्यावरण के मुद्दों को उठाया जा रहा था और इससे संबंधित आप चिपको आंदोलन पढ़ चुके हैं। और इसी के संबंध में जो हमारा जो अगला आंदोलन है वो नदियों पर बनाए जाने वाले बांधों के लाभ व हानि से संबंधित है। आपको पता है कि नदियों पर बाँध बनाने की योजनाएँ जो है वो आज़ादी के बाद के दौर से ही शुरू हो गई थी और पंडित जवाहरलाल नेहरू जो है वो नदी घाटी परियोजनाओं को बहुत ही महत्वपूर्ण मानते थे देश के विकास के लिए। तो बाँध जो है वो उससे नुकसान भी है और फ़ायदा भी है। तो अधिकतर देखा गया कि शुरुआत में जो नदी घाटी परियोजनाएँ बन, बनाई गई, इनसे होने वाले जो नुकसान है या हानि है उस पर किसी का ज़्यादा ध्यान नहीं दिया गया और विकास के नाम पर ऐसी बड़ी नदी परियोजनाओं को बहुत ही आवश्यक माना जाने लगा देश के लिए। लेकिन इससे होने वाले पर्यावरण के नुकसान तथा कमज़ोर वर्गों पर उनके प्रभाव पर ध्यान नहीं दिया गया। और ये एक विडंबना है दोस्तों कि कभी भी आज तक किसी भी धनी या पॉश कॉलोनी को उजाड़कर उसके स्थान पर विकास की परियोजनाओं की शुरुआत नहीं की गई, जबकि दूसरी तरफ़ जो गरीब, कमज़ोर तथा जनजाति हैं उन लोगों को विस्थापित कर दिया जाता है और विकास की नई परियोजनाएँ शुरू की जाती है। और ऐसा हमारे देश में उदाहरण जो है वो बहुत ज़्यादा है। तो नर्मदा बचाओ आंदोलन जो है वो भी इसी तरह का एक आंदोलन था जो नदी परियोजनाओं से होने वाले नुकसानों की तरफ़ इशारा करता है। दोस्तों 1980 के दशक के मध्य में भारत की नर्मदा घाटी में नर्मदा परियोजना की शुरुआत की। दोस्तों, नर्मदा घाटी विकास परियोजनाओं के अंतर्गत मध्य प्रदेश, गुजरात व महाराष्ट्र से गुजरने वाली जो नर्मदा नदी थी और उसकी सहायक नदी हैं, उस पर 30 बड़े 135 मझोले यानी कि मीडियम साइज़ के तथा 300 छोटे बाँध बनाने का प्रस्ताव जो है वो प्रस्तावित किया गया। इस परियोजना के अंतर्गत दो सबसे बड़े बाँध थे, गुजरात में सरदार सरोवर बाँध तथा मध्य प्रदेश में नर्मदा सागर बाँध।
अब दोस्तों क्या था कि इन बांधों के निर्माण से दोनों ही प्रदेशों में 245 गाँव डूब सकते थे तथा इनकी जनसंख्या को दूसरे स्थानों पर आवासित किया जाना था। इसलिए जो इस क्षेत्र के प्रभावित ग्रामीण थे उनको अपनी भविष्य की चिंता होना स्वाभाविक था। अब जो लाभ बताए जा रहे थे कि इन परियोजनाओं से क्या लाभ थे, कई बार पेपर में प्रश्न पूछ लिया जाता कि नर्मदा नदी पर बनने वाले बाँध जो थे उसके लाभ और हानि बताइए। तो लाभ जो है वो यहाँ पे मैंने लिखे हैं कि इससे गुजरात के बहुत बड़े हिस्से सहित तीनों राज्यों में पीने के पानी, सिंचाई तथा बिजली उत्पादन की सुविधा मिलेगी। यानी कि अगर बाँध बना लिया जाएगा तो यहाँ पे राज्य में पीने के पानी की जो कमी की समस्या थी उससे निजात मिल जाएगी, सिंचाई के लिए तथा बिजली उत्पादन के लिए पर्याप्त पानी मिल जाएगा तथा कृषि की उपज में गुणात्मक सुधार आएगा। क्यों? क्योंकि सिंचाई आसानी से होगी, सिंचाई के लिए भरपूर पानी उपलब्ध होगा तो इससे कृषि की गुणवत्ता जो थी वो बढ़ जाएगी और साथ ही साथ इससे बाढ़ व सूखे की आपदाओं पर भी अंकुश लगाया जा सकता है। तो बड़ी नदी घाटी परियोजनाओं के लाभ जो हैं वो कई है, इसीलिए इनको बहुउद्देशीय परियोजनाएँ भी कहा जाता है। परंतु दोस्तों इसका विरोध क्यों हुआ? क्यों? क्योंकि इन परियोजनाओं से लोगों का पर्यावास यानी कि उनको विस्थापित होना पड़ेगा। जो लोग यहाँ के निवासी है उन लोगों को अपना ये स्थान छोड़ने के लिए मजबूर होना पड़ेगा। उनकी संस्कृति, पर्यावरण पर भी इसका बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ेगा। और जैसा कि मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि इस परियोजना के कारण हज़ारों लोग बेघर हो जाएँगे। 245 गाँव जो थे वो डूब क्षेत्र में आ रहे थे, यानी कि ये बाँध जो बनाया जा रहा था जिस एरिया में, वहाँ पर 245 गाँव थे और वो सारे इस क्षेत्र में आ रहे थे और वो डूब जाते। 2.5 लाख लोग जो हैं वो बेघर हो जाएँगे। तो इस वजह से जो है यहाँ पर लोगों ने इस परियोजना का जो है वो विरोध किया था। तो दोस्तों इनकी मांगे क्या थी? इनकी मांगे थी कि शुरुआत में तो यही मांग रखी गई थी कि परियोजना से जो प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित सभी लोग हैं उनको समुचित पुनर्वासन किया जाए, यानी कि उन लोगों को पूरी तरह से सही तरीके से शिफ्ट किया जाए और उनको आवास दिया जाए। दूसरा, परियोजना की निर्णय प्रक्रिया में स्थानीय समुदायों की भागीदारी भी की जाए, यानी कि जो भी ये विकास परियोजनाएँ इस तरह की होती हैं तो वहाँ के स्थानीय लोगों की भी उसमें राय लेनी चाहिए और उनकी भी भागीदारी सुनिश्चित करवाई जाए। जल, जंगल, जमीन जैसे प्राकृतिक संसाधनों पर उनका प्रभावी नियंत्रण, यानी कि आसपास के जो लोग हैं, जो उस क्षेत्र में लोग रह रहे हैं, उन लोगों का जो है वहाँ की ज़मीन, वहाँ का जंगल और वहाँ के जो भी प्राकृतिक संसाधन है उन पर नियंत्रण होना चाहिए। दूसरा कि बांधों के निर्माण में आ रही भारी लागत का सामाजिक नुकसान के संदर्भ में मूल्यांकन किया जाए। अब एक तरफ तो ये बड़े-बड़े बाँध बनाए जाते हैं और इसमें जो है वो बहुत ही ज़्यादा जो है वो निर्माण लागत आती है और दूसरी तरफ इनसे पर्यावरण को भी नुकसान होता है, तो पर्यावरण का नुकसान भी सहा जा रहा है, दूसरा इतना पैसा भी खर्च किया जा रहा है, तो क्या ऐसे लाभ ज़रूरी हैं? इस पर भी एक तरह से इसका मूल्यांकन किया जाना चाहिए। और दूसरा दोस्तों, आंदोलन ने यह भी एक महत्वपूर्ण सवाल उठाया कि लोकतंत्र में कुछ लोगों के लाभ के लिए अन्य लोगों को नुकसान क्यों उठाना चाहिए? क्यों? क्योंकि बड़ी-बड़ी ये जो विकास की परियोजनाएं होती हैं इससे कुछ लोगों को तो फ़ायदा होगा, ठीक है, कृषि उत्पादकता में भी वृद्धि आएगी, लेकिन उन लोगों का क्यों नहीं सोचा जाता कि जो लोग वहाँ पर रह रहे हैं या जिन लोगों को अपना घर छोड़ना पड़ेगा, अपनी संस्कृति के नष्ट होने का भी उनको खतरा है, पर्यावरण का जो है वो लॉन्ग टर्म में जो है इससे पर्यावरण को भी बहुत ही नुकसान होता है। अभी क्योंकि यहाँ पे हम पर्यावरण के ऊपर ये नहीं पढ़ रहे तो मैं आपको इसको विशेष रूप से बताती कि बांधों से, बड़े बड़े बांधों से पर्यावरण को जो है वो बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। तो इस तरह के प्रश्न जो है वो भी इस तरह की परियोजनाओं के पीछे जो है वो उठाए गए। दोस्तों, यहाँ से प्रश्न एक और आ जाता है कि इस आंदोलन से जुड़े जो प्रमुख व्यक्ति थे, प्रमुख नेता थे, कौन थे? तो इस जो आंदोलन से जुड़ी थी वो सामाजिक कार्यकर्ता थी, वो थी मेधा पाटेकर। तो मेधा पाटेकर जो थी वो नर्मदा बचाओ आंदोलन से जुड़ी हुई बहुत ही महत्वपूर्ण कार्यकर्ता थी और इसके साथ आमिर खान भी जो जो एक्टर हैं आमिर खान, वो भी इस आंदोलन से जुड़े थे। और इस आंदोलन का क्या परिणाम हुआ दोस्तों? इस आंदोलन के परिणाम स्वरूप केंद्र सरकार ने 2003 में राष्ट्रीय पुनर्स्थापन नीति की घोषणा की, यानी कि इन लोगों को जो यहाँ से विस्थापित होंगे उन लोगों को पूरी तरह से उनको पुनर्वास किया जाएगा। तो इसके लिए केंद्र सरकार ने एक राष्ट्रीय पुनर्स्थापना नीति की घोषणा की। तो ये इस आंदोलन की सफलता का सूचक है। अगला आंदोलन जो था वो था सूचना का अधिकार आंदोलन, आरटीआई जिसको कहते हैं, राइट टू इंफॉर्मेशन। दोस्तों बहुत ही इम्पोर्टेंट आंदोलन था ये भी। दोस्तों सूचना के अधिकार का आंदोलन भारत में एक नया सामाजिक आंदोलन है और इसकी शुरुआत जो थी वो 1990 में राजस्थान के एक अत्यंत पिछड़ा क्षेत्र जो था वो भीम तहसील वहाँ से हुई थी। और इस आंदोलन को शुरू करने के पीछे मजदूर किसान शक्ति संगठन का हाथ है। मजदूर किसान संगठन शक्ति को एम के एस एस भी शॉर्ट में कहा जाता है। तो दोस्तों क्या था कि राजस्थान सरकार ने ग्रामीण क्षेत्रों में सूखा राहत कार्यक्रम चलाया था और इन लोगों को लग रहा था कि स्कूल, डिस्पेंसरी, छोटे बांध तथा सामुदायिक केंद्रों के निर्माण कार्य के दौरान जो उन्हें मजदूरी दी गई है उसमें भारी घपला हुआ है। कहने के लिए तो ये विकास परियोजनाएँ पूरी हो गई थी, लेकिन लोगों का ये मानना था कि सारे काम में धन की हेराफेरी हुई थी, हुई है। और इसमें जो ठेकेदार थे और सरकारी अधिकारी थे उनका जो है घपला जो है उसमें गोपनीयता बरती जा रही थी। तो राजस्थान में जो ये जन संगठन था एम के एस एस, इन्होंने 1990 में जो श्रमिक थे उनको दिए गए वेतन तथा उनकी अकाउंट की जानकारी मांगी। अब ग्रामीणों ने अपने इस अधिकार पर जोर दिया कि जो भी ये राहत कार्य के अंतर्गत जो मजदूर लगाए गए हैं, बताया जाए कि कितने मजदूर लगाए गए, उन्हें कितना वेतन दिया गया। तो शुरुआत में तो सरकारी कर्मचारी जो थे उन्होंने इस तरह की जानकारी देने में आनाकानी दिखाई, लेकिन सबको इस बात का ज्ञान था कि बहुत से निर्माण कार्य केवल कागज में ही पूरे किए गए थे, जबकि वास्तव में ऐसा कोई कार्य नहीं हुआ था। तो इस आंदोलन के दबाव में, ये जो आंदोलन था इन लोगों का, मजदूर किसान शक्ति संगठन द्वारा किया गया था जो, तो इसके दबाव में सरकार को राजस्थान पंचायती राज अधिनियम में संशोधन करना पड़ा और नए कानून के तहत जनता को पंचायत के दस्तावेज की प्रमाणित प्रतिलिपि यानी कि एक कॉपी प्राप्त करने का अधिकार मिल गया।
और इस संशोधन के बाद पंचायत के लिए जो बजट है, लेखा है, खर्च है, यानी कि जो भी कार्य किया गया है पंचायत के लिए, जितना पैसा पास हुआ है और क्या क्या कार्य की, किए गए हैं, किसको कितना पैसा दिया है, इसकी घोषणा जो है वो सार्वजनिक करने का नियम जो है वो अनिवार्य कर दिया था। और अब पंचायतों के पास जो भी पैसा आता है उसकी जो सूचना है वो नोटिस बोर्ड व अखबारों में भी देनी होती थी। तो ये आंदोलन जो था वो बहुत ही महत्वपूर्ण आंदोलन था जो राजस्थान में शुरू हुआ था। उन्नीस सौ छियानवे में एम के एस एस ने दिल्ली में सूचना के अधिकार को लेकर राष्ट्रीय समिति का गठन किया। अब यहाँ से जो है ये आंदोलन जो है वो महत्वपूर्ण हो जाता है। अभी तो ये राजस्थान तक सीमित था और केवल पं, केवल पंचायतों तक सीमित था, लेकिन जो 1966 है उसमें जो है दिल्ली में सूचना के अधिकार को लेकर एक राष्ट्रीय समिति का गठन किया गया। और 2002 में सूचना की स्वतंत्रता नाम का एक विधेयक भी पारित हुआ था, लेकिन ये एक बहुत ही कमज़ोर अधिनियम था और इसको अमल में नहीं लाया गया था। लेकिन आगे चलकर 2004 में सूचना के अधिकार के विधेयक को सदन में रखा गया और जून 2005 में विधेयक को राष्ट्रपति की अनुमति मिल गई थी और ये जो है सूचना का अधिकार सभी देशवासियों के लिए लागू हो गया था। तो किसी भी सरकारी विभाग की अगर हमें सूचना चाहिए होती है तो हमें एक एप्लीकेशन लिखनी होती है, दस रुपये जमा कराने होते हैं इसकी फ़ीस, और फिर हम कोई भी सूचना जो है वो प्राप्त कर सकते हैं। तो देश के लोकतंत्र में सूचना का अधिकार जो था वो कानून जो था वो बहुत ही महत्वपूर्ण कानून है। था मंडल आयोग जो था, मंडल आयोग की रिपोर्ट प्रस्तुत हुई थी। तो मंडल आयोग क्या था इसके बारे में मैं आपको इन शॉर्ट बता देती हूँ। वैसे ही आपकी एन सी ई आर टी की बुक में नहीं है मंडल आयोग के बारे में, थोड़ा सा हल्का सा दिया हुआ है, लेकिन आपका जो सपोर्ट मटेरियल है उसमें मंडल आयोग पे प्रश्न दिया हुआ है और मंडल आयोग से संबंधित जो सिफारिशें हैं वो भी बताई गई हैं। तो मंडल आयोग जो था उसका गठन हुआ था बीपी मंडल यानी कि बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल की अध्यक्षता में हुआ था। कब हुआ था? 1979 में हुआ था। और इस आयोग का गठन जो था वो किस उद्देश्य से किया गया था? भारतीय समाज में जो विभिन्न तबके हैं उनके बीच में शैक्षिक तथा सामाजिक पिछड़ेपन की व्यापकता का पता लगाना था। और इस आयोग ने 1980 में अपनी सिफारिशें दी थी। तो मंडल आयोग ने 1980 में सरकार को क्या सिफारिशें दी? नंबर एक था अन्य पिछड़ा वर्ग जिसको ओबीसी कहा जाता है, उसको केंद्र सरकार की नौकरियों में 27 परसेंट आरक्षण देने की मांग जो है वो उसमें की गई। दूसरा, शिक्षण संस्थानों में आरक्षण दिया जाए तथा पिछड़ा वर्ग की स्थिति सुधारने के लिए भूमि सुधार भी किए जाएं। तो जब मंडल आयोग की सिफारिशें जो हैं वो देश के सामने प्रस्तुत की गई और इसको लागू करने का प्रावधान किया गया तो देश में बहुत ही उथल-पुथल का माहौल हो गया था और बहुत ही एक तरह से दंगे भी हुए थे देश में। तो हम ये पढ़ लेते हैं कि ये जो आरक्षण का क्रियान्वयन हुआ था या मंडल आयोग की सिफारिशें लागू की गई थी, इसके क्या परिणाम हुए थे। यहाँ से कई बार क्वेश्चन आ जाते हैं। तो आरक्षण के विरोध में उत्तर भारत के शहरों में व्यापक हिंसा प्रदर्शन हुए थे। इसमें छात्रों द्वारा हड़ताल की गई थी, धरना प्रदर्शन, सरकारी संपत्ति को नुकसान आदि शामिल था। और ये कौन लोग कर रहे थे? जिनको इस आरक्षण का लाभ नहीं मिलना था, ये वो लोग कर रहे थे, ये आरक्षण के विरोध में थे। परंतु इस विरोध का जो सबसे महत्वपूर्ण और अहम पहलू था वो था बेरोजगार युवकों द्वारा, छात्रों द्वारा आत्मदाह तथा आत्महत्या जैसी घटनाएं, यानी कि इसके विरोध में छात्र जो हैं वो सुसाइड कर रहे थे। और जो पहला, पहली ऐसी घटना थी वो दिल्ली विश्वविद्यालय के छात्र जो थे राजीव गोस्वामी, उनके द्वारा की गई थी। सरकार के इस फैसले के खिलाफ वो सबसे पहले उन्होंने आत्मदाह का प्रयास किया था। विरोधियों का तर्क था कि जो जाति के आधार पर आरक्षण दिया जा रहा है वो समानता के अधिकार के खिलाफ है, और क्योंकि हमारे देश में समानता का अधिकार है तो ये जो आरक्षण व्यवस्था है जाति के आधार पर जो दी जा रही है ये पूरी तरह से इसके खिलाफ थे। लेकिन दोस्तों इसके बावजूद भी, विरोधों के बावजूद भी 1993 में जो तत्कालीन प्रधानमंत्री वीपी सिंह हैं उनके द्वारा ये सिफारिश लागू कर दी गई थी। तो अगर मंडल आयोग पे कोई क्वेश्चन आ जाता है तो मंडल आयोग को भी आप बिल्कुल छोड़ के मत आइएगा। तो दोस्तों इस अध्याय में अब तक जितने भी आपने आंदोलन पढ़े वो हमारे सारे समाप्त हो गए हैं, लेकिन इस इस अध्याय से इम्पॉर्टेंट जो क्वेश्चन बढ़ता है वो आता है कि इन जन आंदोलनों से क्या सबक लिए जाते हैं और क्या लोकतंत्र के लिए जन आंदोलन जरूरी है। तो यहाँ से एक क्वेश्चन आता है, एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन इसको घुमा फिरा के किस तरह से आ जाते हैं। तो ये जो है डिस्कस करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि आपने पता लगा सारे आंदोलन आप पढ़ के गए, लेकिन क्वेश्चन जो आ गया वो इन आंदोलनों से अलग आ गया कि इन आंदोलनों से आपको क्या सीख मिली, तो फिर आप नहीं कर पाएंगे। तो उसको भी हम जल्दी से देख लेते हैं। तो जन आंदोलनों से क्या सबक लिया गया कि इन आंदोलनों का उद्देश्य जो है वो दलीय राजनीति की खामियों को दूर करना होता है, यानी कि जिस तरह से जो राजनीतिक दल होते हैं वो अपने अपने नीतियाँ या कार्यक्रम जो है वो देश के सामने लागू करते हैं, और अगर कोई दल आ भी जाता है तो वो अपने तरीके से नीतियों का क्रियान्वयन करता है, लेकिन जनता की अपेक्षाओं को, जनता की मांग जो है वो कई बार उसको अनदेखा कर दिया जाता है। तो इन जन आंदोलनों के माध्यम से जो है वो जनता अपना लोकतंत्र में आवाज़ बुलंद करती है। तो सामाजिक आंदोलनों ने समाज के उन नए वर्गों की सामाजिक आर्थिक समस्याओं को अभिव्यक्ति दी है जो अपनी समस्याओं को चुनावी राजनीति के जरिए हल नहीं कर पाते। जनता के क्षोभ व समाज के गहरे तनावों को सार्थक दिशा देकर लोकतंत्र की ये रक्षा करते हैं। सक्रिय भागीदारी के नए प्रयोग लोकतंत्र के जनाधार को बढ़ाते हैं, जनता को जागरूक करते हैं तथा लोकतांत्रिक राजनीति को बेहतर ढंग से समझने में मदद करते हैं। तो निष्कर्ष के रूप में हम ये कह सकते हैं कि ये आंदोलन लोकतंत्र के लिए खतरा नहीं होते, बल्कि लोगों में लोकतंत्र के प्रति विश्वास जागृत करते हैं। इनका उद्देश्य दलीय राजनीति की खामियों को दूर करना होता है तथा इन्हें समस्या के तौर पर नहीं देखा जाना चाहिए। दोस्तों यहाँ पे एक मैं क्वेश्चन है, उस क्वेश्चन पे भी आपको डिस्कस करना चाहती हूँ। क्वेश्चन आ जाएगा कि क्या आंदोलन और विरोध की कार्रवाइयों से देश का लोकतंत्र मजबूत होता है? अपने उत्तर की पुष्टि में उदाहरण दीजिए। या दूसरा क्वेश्चन इस तरह से भी आ जाएगा कि जन आंदोलनों ने लोकतंत्र को बाधा पहुंचाने की अपेक्षा उसका विस्तार किया है, किस प्रकार किया है, अपने जो उत्तर है उसके सपोर्ट में जो है वो पक्ष दीजिए। तो यहाँ पे ये सीबीएसई दिल्ली में पूछा भी गया है 2012 में, और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसीलिए मैं इस क्वेश्चन पे डिस्कस करना चाहती हूँ। तो ये पूर्णतः सत्य है कि आंदोलन और विरोधों की कार्रवाई से देश का लोकतंत्र मजबूत होता है। जी हाँ, क्योंकि इन आंदोलनों के माध्यम से सरकार को लोगों की मांगों अथवा अपनी त्रुटियों का पता चल जाता है, जिसमें सुधार करने से वह लोगों को संतुष्ट कर सकती है। इस प्रक्रिया में लोकतंत्र मजबूत होता है और इस कथन की पुष्टि के लिए या निम्नलिखित बिंदु जो है वो दिए जा सकते हैं। तो पहला, भारतीय किसान यूनियन। भारतीय किसान यूनियन हमने अभी पढ़ा है।
उसके द्वारा जो चलाया गया आंदोलन था, उससे जनसाधारण में जागृति पैदा हुई और सरकार को उनकी मांगों को मानना पड़ा। ये किसानों का आंदोलन था, हमने अभी पढ़ा है। और दूसरा चिपको आंदोलन एक अहिंसक आंदोलन था और उसके माध्यम से पेड़ों की कटाई को रोका गया था और इस आंदोलन के चलते पर्यावरण का मुद्दा जो है वो भी देश की राजनीति में उठने लगा था। तो सरकार को इस आंदोलन के सामने झुकना पड़ा और पर्यावरण के हित की रक्षा के लिए जो है वो कानून बनाना पड़ा। तीसरा, दलित पैंथर्स द्वारा चलाए गए आंदोलन से आदिवासी, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति तथा पिछड़े वर्ग में चेतना उत्पन्न की। इससे जाति भेदभाव तथा छुआछूत का विरोध किया गया और इस आंदोलन ने इन जातियों की, इस आंदोलन के माध्यम से इन जातियों की स्थिति तथा सरकार ने इनके हितों के लिए कई कानून बनाए। एक आंदोलन हमने पढ़ा था ताड़ी विरोधी आंदोलन, जो शराब के विरुद्ध था। तो इस आंदोलन के कारण नशाबंदी की प्रक्रिया हुई थी और इस आंदोलन के माध्यम से अनेक महिला संबंधी समस्या जैसे दहेज प्रथा, घरेलू हिंसा, यौन उत्पीड़न आदि के लिए सरकार ने कानून बनाए और महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था भी की। तो दोस्तों, आप समझ सकते हैं कि ये आंदोलन जो है वो लोकतंत्र के लिए बहुत ही आवश्यक हैं और इनसे लोकतंत्र मजबूत होता है। जनता की मांग जो राजनीति दलों के जरिए जो है वो पूरी नहीं की जा सकती, वो इन आंदोलनों के माध्यम से पूरी की जा सकती है। और मेरा तो यही मानना है कि इन आंदोलनों के जरिए जो है वो लोकतंत्र मजबूत होता है। तो दोस्तों, आपको ये अध्याय कैसा लगा? अगर ये आपको वीडियो पसंद आया है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और आगामी 6 मार्च को आपका जो बोर्ड का एग्ज़ाम है उसे पूरे मन के साथ दीजिए। और जितने भी मेरे आपने वीडियो देखे हैं, अगर आपने मेरे सारे वीडियो देखे हैं तो ये आपका पेपर बहुत ही अच्छा जाएगा। हालांकि अभी आपके दो चैप्टर जो है वो मैं पूरे नहीं करवा पाई हूँ, इसके लिए मैं आपसे क्षमा मांगती हूँ। अभी के लिए इतना ही, थैंक यू.